भारत के लिए बहुत ही दुखद खबर है, जिसमें कल भारत के प्रथम सीडीएस यानी कि chief of defence staff Bipin Rawat sir, इनका निधन हो गया है। आपको पता है ये Mi-17 जो हेलीकॉप्टर है उस पर सवार थे, इनके साथ इनकी वाइफ भी थी जिनका नाम है मधुलिका रावत, तो उनकी भी मृत्यु हो चुकी है। इनके साथ जो वीरगति को प्राप्त हुए दे आर 11 पीपल्स, तो यहां पर टोटल 13 जनों की मृत्यु अभी तक हो चुकी है और एक इसमें लोन सर्वाइवर है जो कि ग्रुप कैप्टन है। तो यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि मात्र ऐसी स्थिति जब भारत के पास ऐसे हेलीकॉप्टर हों जो 1970 के दशक के डिजाइन हो, जिसमें ट्विन ब्लेड इंजन लगा हो। हालांकि ये एक बहुत शक्तिशाली हेलीकॉप्टर है, विश्व के कई देश आज भी इसको चलाते हैं अपने ट्रांसपोर्टेशन में, अपने प्रेसिडेंशियल को मूव कराने में। तो यहाँ पे भारत के लिए ये एक बहुत ही दुखद बात है जिसमें भारत के टॉप मोस्ट जनरल की मृत्यु हो जाती है एक helicopter crash में। अब ऐसा नहीं है कि ये पहली बार भारत में हुआ है तो इतना हल्ला हो रहा है, नहीं, ये पहले भी हो चुका है। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के साथ जब उनका एरोप्लेन भी क्रैश हुआ था, होपफुली वो बच गए थे, लेकिन उसमें कई और व्यक्ति भी मारे गए थे। अब यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आज का जो ये वीडियो है इसे बनाने का मकसद ये है, इनकी जीवनी पे चर्चा करेंगे, इनके द्वारा किए गए कार्य पे चर्चा करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल यहां पे मैं आपको बता दूं, मैं और भी आपको एक्सीडेंट्स बताऊंगा, इनके बारे में बताऊंगा। तो यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि मेरी तरफ से और पूरी ixamBee की टीम की तरफ से हम इन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। अब देखिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आ जाती है कि ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर क्रैश होता है। अभी तक जो ये क्रैश था इसका कोई भी परिणाम नहीं निकला है, अभी इस पे इंक्वायरी हो रही है, इतनी हाई लेवल पे इंक्वायरी हो रही है जिसमें इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी दोनों ही पार्टिसिपेट करेगी। पहली बार भारत में इतनी बड़ी इंक्वायरी होगी क्योंकि टॉप मोस्ट जनरल की मृत्यु हुई है। तो यहां पर एक चॉपर था जिसे बोलते हैं Mi-17, उसके बारे में भी अभी हम लोगों ने अच्छे से पढ़ना है। इसमें ये ऊटी के आसपास का ये कुन्नूर एक जगह है और यहाँ पर ये डिस्ट्रिक्ट जो है ये नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट है। तो यहाँ पर इनका जो प्लेन है वो क्रैश हो जाता है और कहा यह भी जाता है कि सिर्फ वो लैंड होने से 10 किलोमीटर पीछे ही जहां पे उसका एक तरीके से पर्टिकुलरली क्रैश होता है वो प्लेस थी। तो यहाँ पर इंडियन एयरफोर्स का जो हेलीकॉप्टर था जो 14 आर्मी पर्सनल्स को लेके चल रहा था।
जिसमें से आपको पता है तेरह जनों की यहाँ पर अभी मृत्यु हो चुकी है, सिर्फ एक ही बच पाए हैं। तो यहाँ पर cds bipin rawat थे और उनकी वाइफ थी। अब ये 10 किलोमीटर जो इनका पर्टिकुलरली हेलीपोर्ट हेलीपैड था जहां पर ये क्या लैंड होने वाला था, तो उससे 10 किलोमीटर पीछे ही इसकी पर्टिकुलरली क्या हो जाती है, यहाँ पे क्रैश लैंडिंग हो जाती है। ठीक है, लैंडिंग तो नहीं होती, क्रैश होता है वहीं पर ही, और उसमें उसमें आग लग जाती है। वहां पे जो प्रत्यक्षदर्शी हैं जिन्होंने पहली बार देखा है, उनका यह कहना था कि पर्टिकुलरली वहां पे इतना बड़ा एक तरीके से बोला यह गया कि आसमान से उसके अंदर से बॉडीज गिर रही थी। ठीक है, तो ये कुछ इस प्रकार से जो प्रत्यक्षदर्शी है उन्होंने इस प्रकार से यहाँ पे दर्शाया है। तो जनरल bipin rawat के बारे में कुछ मैं आपको बताना चाहूंगा। तो इनको कौन-कौन से मेडल दिए गए हैं, तो यहाँ पे देखिए पीवीएसएम यानी कि परम विशिष्ट सेवा मेडल, यूवाईएसएम उत्तम युद्ध सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल, युद्ध सेवा मेडल, सेना मेडल, विशिष्ट सेवा मेडल और एडीसी यानी कि एडी कैंप। इतने होनहार छात्र थे कि इनको जब ये आईएमए से पास आउट हुए तो इनको स्वॉर्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया था। मिलिट्री परिवार से थे, इनके पिताजी खुद लेफ्टिनेंट जनरल पद से रिटायर थे, स्वॉर्ड ऑफ ऑनर से ये सम्मानित हुए थे। भारत के पहले सीडीएस थे। इन जब इनको भारत का चीफ बनाया गया आर्मी स्टाफ का, तो इनसे पहले जो दो सीनियर और थे उनको हटाकर इनको बनाया गया। तो आप देख सकते हो कितने प्रतिभाशाली ये व्यक्ति रहे होंगे। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो इनका जन्म होता है वो 16 मार्च 1958 को होता है उत्तराखंड में, उत्तराखंड के रहने वाले थे, पौड़ी जिले के। तो यहाँ पे तो जनरल रावत थे, 63 साल की उम्र में इनका निधन हुआ है आज की डेट में। तो ये 30 दिसंबर 2019 को as a first CDS appoint हुए थे भारत के, यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। तो यहाँ पर जो इन्होंने ऑफिस अपना जो स्टार्ट किया था, ग्रहण किया था, that is first जनवरी 2020। तो यहाँ पे ये भारत के सत, जो फिफ्टी सेवंथ चेयरमैन थे, ये भी आपने यहाँ पे याद रखना है, चेयरमैन ऑफ किसके, chief of staff committee CSC। तो यहाँ पे आपने ध्यान रखना है, पहले जब सीडीएस नहीं था, पहले क्या होता था, army air force navy, army air force navy को तीनों को एक साथ लेके आना है, तीनों का एडमिनिस्ट्रेशन एक साथ करना है। तो इन तीनों को कंबाइन कर कर क्या बनाया गया, chief of defence staff. Defence क्या होता है, आर्मी एयरफोर्स नेवी। तो इन तीनों को कंबाइन कर कर क्या बना दिया हमने, पर्टिकुलरली एक ही ग्रुप बना दिया। इससे पहले क्या होता था, इससे पहले होता था चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, तो यानी कि यहां पर इसको कंबाइन करते थे। ये पद अभी हटा दिया जा चुका है। तो यहाँ पे और इसके बाद ये भारत के आर्मी, जो इंडियन आर्मी है, उसके 26वें क्या बनते हैं, जनरल चीफ बनते हैं। तो ये फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे इंपॉर्टेंट ये इनके फादर जो थे लक्ष्मण सिंह रावत, ये सैंज विलेज के थे, पौड़ी के सेंज विलेज के थे। और यहाँ पे आपको ध्यान रखने योग्य बात यह है कि ये खुद भी लेफ्टिनेंट जनरल पद से रिटायर थे। चलिए अब पहली बार ऐसा नहीं हुआ कि यहाँ पे आपको ये देखने को मिला है कि सर यहाँ पे पहली बार जो helicopter क्रैश हुआ है इसमें हमारे जनरल है इनकी मृत्यु हुई है, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे टोपोलोव टी यू वन ट्वेंटी फोर, ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पे एक एरोप्लेन था जो 1977 में क्रैश हुआ था। यहाँ पर मोरारजी देसाई उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे, ये सरवाइव कर गए थे। यहाँ पे आप देख सकते हो five killed as plane with PM abroad crash land at Jorhat. तो अरुणाचल प्रदेश सीएम भी थे इसमें, कांति भाई भी थे। तो यहाँ पर कुछ लोग भी इंजर्ड हुए हैं। तो बहुत बड़ी बड़ी भी घटनाएं हो चुकी है इतने लार्ज स्केल में। इससे पहले जो ये सर्च ऑपरेशन या फिर आप बोल सकते हो कमेटी बैठाई गई थी वो सिर्फ 1977 में बैठाई गई थी और उसके बाद अब 2021 में जब CDS general bipin rawat जी की मृत्यु होती है तब आरएफओस और आर्मी दोनों की ही कमेटी, दोनों की ही टीम इस पे क्या करेगी, इंक्वायरी करेगी। इतनी बड़ी जो इंक्वायरी है वो 1977 के बाद अब होगी, क्योंकि भारत के ये बहुत ही एक तरीके से माने हुए जनरल थे। तो यहाँ पर विदेशों ने कई सबसे इंपॉर्टेंट डिग्नेटरीज हैं, उन्होंने यहाँ पर भारत को कंडोलेंस दिया है, अपना श्रद्धांजलि अर्पित करी है। तो आप यकीन नहीं मानेंगे सबसे पहले किस देश का जो श्रद्धांजलि पूर्वक मैसेज आया था, that is Israel. तो इजराइल के सबसे पुराने दोस्त बेंजामिन नेतन्याहू, इन्होंने सबसे पहले जनरल bipin rawat को अपनी तरफ से श्रद्धांजलि अर्पित की है। ये इजराइल के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, यहाँ पे अभी वर्तमान में ये नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बेंजामिन नेतन्याहू, इन्होंने भी बोला है I was deeply saddened to learn about the deadly helicopter crash that killed the India chief of defence staff general Bipin Rawat and his wife and 11 other in Tamil Nadu. तो इन्होंने यहाँ पर इस चीज को कंट्रोल किया है। अब दूसरे आते हैं बेनी गैंस, ये इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर है, इन्होंने भी bipin rawat के लिए अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये बिल्कुल देवनागरी लिपि में आप एक ट्विटर में मैसेज देखेंगे वो है यार लैपिड का। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या हो जाती है गाइस कि ये जो है इजराइल के फॉरेन मिनिस्टर हैं, विदेश मंत्री, और सबसे ज्यादा श्रद्धांजलि अर्पित करने वाला देश भी इजराइल ही है, जिसके ज्यादातर सारे मंत्रियों ने यहाँ पर रिप्लाई किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इन्होंने बिल्कुल हिंदी में देवनागरी लिपि में ये मैसेज लिखा है भारत के लिए। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीजें ये है। दूसरा पाकिस्तान की तरफ से भी, पाकिस्तान की तरफ से भी आप देख सकते हो डीजीआईएसपीआर, इन्होंने भी जो जनरल बाजवा है उन्होंने भी कंट्रोल दिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे यह है कि भूटान के पीएम ने भी श्रद्धांजलि अर्पित की है। भूटान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे। क्यों इंपॉर्टेंट थे? क्योंकि आपको पता है जब डोकलाम विवाद चल रहा था, जब चाइना भूटान को बुली कर रहा था, तो वहां पर इंडियन आर्मी उनके सामने आकर खड़ी हो गई थी। भूटान को किस तरीके से जो बचाया था उसका पूरा का पूरा जायजा, पूरा का पूरा जो खाका तैयार किया था वो CDS general Bipin Rawat जी ने ही लिया था।
अब बिपिन जो साहब थे बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पे आप देख सकते हो ताइवान का भी ट्वीट है। अब मैं ये नहीं बोलूंगा कि यहाँ पे इतनी चीजें क्या हैं यहाँ पे, क्योंकि आप पॉलिटिक्स देखोगे ताइवान को as a country India recognise नहीं करता है। शायद ये मैसेज जो आपको ये ताइवान ने दिया है भारत को, जो अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की है bipin rawat साहब को, इसका शायद रिप्लाई भी नहीं होगा और इन फ्यूचर इसके ऊपर कुछ करा भी नहीं जाएगा। ये जो बाकी मैसेज है जैसे पाकिस्तान का है, जैसे यहाँ पे भूटान का, इसका रिप्लाई बनेगा, इसका हर चीज जाएगी, उसके हिसाब से काम होगा। लेकिन हम हर तरीके से इसको इग्नोर कर देंगे ताइवान के मैसेज को। लेकिन ताइवान ने अपनी तरफ से खुद भी जो CDS bipin rawat हैं इनको श्रद्धांजलि अर्पित की है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीजें ये है। तो अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि जो रशिया है, रशिया ने बोला है कि हमने सबसे बड़ा अपना एक अपना जो मित्र है वो खो दिया है। आपने देखा होगा ये किस तरीके से वहां पर गए थे, इनको गार्ड ऑफ ऑनर यहाँ पे दिया गया था। अब आपका मैं बता दूं जो एस फोर हंड्रेड मिसाइल की जो खरीद थी उसमें CDS bipin rawat साहब का भी बहुत बड़ा हाथ था। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा जो रशिया है इसको बहुत बड़ा मित्र मानते थे इनको, और यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इन्होंने अपने मैसेज में भी यही दर्शाया है। तो यहाँ पे आप देखोगे चाइना की तरफ से भी यहाँ पे एक तरीके से कंडोलेंसेज आए हैं। तो यहाँ पे चाइना ने भी कहा है कि एक बहुत एक सच्चे एक तरीके से व्यक्ति थे, एक व्यक्ति के बारे में उनकी प्रशंसा करी है, किस प्रकार से वो उन्होंने अपना काम किया था। तो यहाँ पे चाइना की तरफ से भी आया है। और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के जो एक तरीके से हाई कमिश्नर है उन्होंने भी भारत को श्रद्धांजलि अर्पित करी है CDS bipin rawat साहब के लिए। तो यहाँ पे अब हम बताते हैं इनके बारे में, जीवन के बारे में। इनकी जो पढ़ाई होती है ये देहरादून के प्रतिष्ठित स्कूलों से होती है। उसके बाद ये हिमाचल चले जाते हैं, शिमला जाते हैं पढ़ने के लिए। उसके बाद ये एनडीए ज्वाइन करते हैं, नेशनल डिफेंस एकेडमी खड़कवासला, और उसके बाद ये आते हैं आईएमए में। और आईएमए से जब ये पास आउट होते हैं तो यहाँ पे इनको दिया जाता है स्वॉर्ड ऑफ ऑनर, जो कि बेस्ट कैडेट को दिया जाता है। तो यहाँ पे ये fifth battalion of eleventh Gorkha rifle, यानी कि फाइव, यहाँ पे आप समझ सकते हो फाइव इलेवन गोरखा राइफल के ये पर्टिकुलरली कमीशन हुए थे, ठीक है, क्योंकि ये इनको मिली थी इनके फादर के वजह से। इनके फादर भी इसी के ही एक तरीके से इसको बोलते हैं पेरेंट यूनिट, ठीक है। जो पेरेंट यूनिट होती है आप उसको चुन सकते हो। और आपको पता है वैसे भी जो ऑफिसर्स होते हैं आईएमए के, वो पर्टिकुलरली पहले जो उनकी जो चॉइस होती है that is Gorkha and after that Garhwal rifle, then after Kumaon regiment. क्योंकि ये जो रेजिमेंट है इनकी जो एक तरीके से वेलर है, जो बहादुरी है, कुछ इनके चर्चे आपको पता होगा गोरखा रेजिमेंट के बारे में। तो गोरखा रेजिमेंट से ये तीसरे ऐसे व्यक्ति थे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने थे, सैम मानेकशॉ, उसके बाद है दलबीर सिंह सुहाग, और उसके बाद bipin rawat. ये तीनों गुरखा की ब्रिगेड से थे। गुरखा ब्रिगेड मतलब गुरखा रेजिमेंट से थे। इसके बाद भी यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीजें ये आती है कि यहाँ पे आपने देखना है कि ये 511 गोरखा राइफल से सबसे पहले एक तरीके से यहाँ कमीशन हुए थे एज अ सेकंड लेफ्टिनेंट। उस समय सेकंड लेफ्टिनेंट पद होता था, उसके बाद फिर लेफ्टिनेंट, फिर कैप्टन, उसके बाद ये मेजर बनते हैं, उसके बाद ये जाते हैं जेएनके में, आरआर में जाते हैं, राष्ट्रीय राइफल में जाते हैं। उसके बाद ये वहां पर जो चिनार कॉप है जो पर्टिकुलरली वहां पे सीआई ऑपरेशन देखती है जे एंड के का, वहां के भी लेफ्टिनेंट जनरल रह चुके थे। उसके बाद सदर्न कमांड के भी चीफ रह चुके थे। उसके बाद ये अपने दो सीनियर्स को पीछे छोड़ते हुए भारत के चीफ ऑफ आर्मी बनते हैं। और इनको सबसे इंपॉर्टेंट चीज, नेपाल की आर्मी का भी ऑनररी जो पद है वो दिया गया है, that is the general of Nepalese army. ठीक है, चलिए अगला जो इंपॉर्टेंट है सबसे, यहाँ पे आप देखेंगे कि अब ऐसा नहीं है कि पहले भी ये जो एक तरीके से दुर्घटना है ये पहली बार हो रही है। तो यहाँ पे आप देखोगे 2000 में एम आई सेवनटीन कुछ ये श्रीलंका का, श्रीलंकन एयरफोर्स का था, तो यहाँ पर भी ये जो इसके मिनिस्टर थे, चौदह अदर्स थे ऑन बोर्ड थे इसमें, और इनकी यहाँ पर डेथ हो जाती है इनके बॉडीगार्ड्स के साथ। तो यहाँ पे दूसरा आता है एम आई सेवनटीन दो हज़ार पांच में, तो यहाँ पे सूडान के प्रेसिडेंट थे, उनकी मृत्यु हो जाती है एक क्रैश में। तो ये प्रेसिडेंशियल हेलीकॉप्टर था, ये उनको कैरी कर रहा था। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये आती है। तीसरी है यहाँ पर कि जो चौदह जनवरी दो हजार में, तो यहाँ पे अफगान एयरफोर्स का एम आई सेवनटीन ये क्रैश हो जाता है, उसमें तेरह लोग सवार थे। यहाँ पे मेजर जनरल फजल अहमद सयार जो कि वहां के रीजनल कमांडर थे, उनकी मृत्यु उसमें हो जाती है। और यहाँ पे आता है उन्नीस नवंबर दो हज़ार दस में जब इंडियन एयरफोर्स का जो एम आई सेवनटीन था ये क्रैश हो जाता है तवांग में, अरुणाचल प्रदेश में, जिसमें जो बारह लोग थे उनकी मृत्यु हो जाती है। इंडिया में भी इससे पहले हो चुके थे, इसलिए इसको डेडलीस्ट हेलीकॉप्टर भी कहा जाता है। अब पच्चीस जून दो हज़ार तेरह में एम आई सेवनटीन का इंडियन एयरफोर्स का जो जहाज है ये रेस्क्यू ऑपरेशन में लगा हुआ था। रेस्क्यू ऑपरेशन कौन सा? केदारनाथ आपदा में, जो सोलह सत्रह जून दो हज़ार तेरह को आई थी, जिसमें हमने जो ऑपरेशन चलाया था that is operation Surya hope. ठीक है, तो यहाँ पे उत्तराखंड का जब पर्टिकुलरली हम लोग रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहे थे, वहां पर भी एक एम आई सेवनटीन क्रैश हुआ था। ठीक है, और अब अगला आता है जो सबसे हाल ही का है, ये तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस में। तो ये यहां पर आप देख रहे हो अजरबैजान में, यहाँ पे क्या हुआ था कि ये जो पर्टिकुलरली एम आई सेवनटीन है ये क्रैश कर गया था। इसमें मिलिट्री के ऑफिसर्स थे, चौदह मिलिट्री ऑफिसर्स, उनकी मृत्यु हो जाती है और दो इसमें इंजर्ड हो जाते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे ये देखने को मिलेगा। काफी लंबा है ये, और यहाँ पे आप देखोगे ये लॉजिस्टिक ले जाने के काम आता है, ट्रैवलिंग के काम आता है, लॉन्ग पर्टिकुलरली लॉन्ग वे पे चल सकता है, आठ सौ किलोमीटर तक एक बार पेट्रोल भरा के चल लेता है, तो इसलिए इसको काफी ज्यादा यूज करा जाता है। इसकी पहली जो फर्स्ट फ्लाइट है that is from nineteen seventy five, इसका इंट्रोडक्शन नाइनटीन सेवेंटी सेवन और नाइनटीन एटी वन, जो इसका एम आई एट एम टी और एम आई सेवनटीन है। पर्टिकुलरली ये ट्रांसपोर्ट है, ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर, आपने सिर्फ इतना समझना है। तो यहाँ पे इसका जो निर्माण है वो कहाँ पे करा जाता है, तो ये इसका निर्माण होता है यहाँ पे देखिए आप, खजान और उलान उडे, ये दो फैक्ट्रीज हैं जहां पर इसका निर्माण होता है। बांग्लादेश ने अभी अभी रिसेंटली पांच हेलीकॉप्टर्स का ऑर्डर दिया है रशिया की इस कंपनी को। भारत भी टाइम टू टाइम दस दस जो है हेलीकॉप्टर है उनकी डिलीवरी देता रहता, पर्टिकुलरली ऑर्डर देता रहता है और ये डिलीवरी करते रहते हैं। तो इसमें तीन क्रू होंगे, दो दो पायलट होंगे और एक इंजीनियर होगा जिसे हम बोलते हैं फ्लाइट इंजीनियर। कैपेसिटी इसकी चौबीस ट्रूप्स की है और चार हज़ार केजी ये कार्गो ले जा सकता है इनके साथ साथ में। लेंथ इसकी अठारह पॉइंट चार छह पाँच मीटर है, हाइट इसकी पाँच पॉइंट छह पाँच मीटर है।
इसमें एम्प्टी वेट यानी कि जब ये खाली है तो ये होगा 7400, मतलब कि आप 7500 केजी वेट समझ सकते हैं। ग्रॉस वेट इसका जो टोटल है दैट इज 1100 केजी, जो इसका ग्रॉस वेट है 11000 केजी। तो यहाँ पे मैक्सिमम टेक वेट कितना है, 13000 केजी का ये मैक्सिमम वेट ले सकता है। और इसकी स्पीड कितनी है, 280। हालांकि जब ये सेल करता है, जब ये पर्टिकुलरली ये वो उड़ता है तो यहाँ पे इसकी स्पीड कितनी हो जाती है, तो 260 इसकी स्पीड यहाँ पे कम मानी जाती है। तो यहाँ पे आपने देखा गाइस किस प्रकार से एम आई सेवनटीन के बारे में आपको यहाँ पे कुछ जानकारी मिली है। एम आई सेवनटीन अभी भी बहुत देशों के द्वारा यूज करा जाता है और यूज करने के कारण ये काफी पॉपुलर भी है। हालांकि एक्सीडेंट इसमें होते हैं काफी, भारत का भी डेडलीस्ट इसको एक तरीके से हेलीकॉप्टर माना जाता है। तो गाइज ixamBee की तरफ से और हमारे सभी स्टाफ की तरफ से मैं एक बार दोबारा से हमारे जनरल bipin rawat साहब को श्रद्धांजलि देना चाहता हूं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय मां भारती।